सो हेलो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ tradingview का ओवरव्यू। tradingview में अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं, अगर आप ट्रेडर हो और अगर आप chart एनालिसिस करना चाहते हो जिस पे आप सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ कर सकते हो, इंडिकेटर्स ड्रॉ कर सकते हो, एक ऐसा टूल जिसका नाम है tradingview. tradingview पे आप सब कुछ वो कर सकते हो free of cost जो आप एज ए ट्रेडर करना चाहते हो। आप बड़े-बड़े प्लेयर्स देखते हो, बड़े-बड़े ट्रेडर्स को देखते हो जो बड़े-बड़े स्क्रीन पे चार्ट्स को लगाते हैं, एक साथ चार कॉलम लगाते हैं, चार चार्ट्स लगाते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस, EMA, ऐसे बहुत सारे इंडिकेटर्स लगाते हैं। अब उसमें long position, short position, trend line, सारे लेवल्स ड्रॉ करते हैं। तो वो सब अगर आपको भी ड्रॉ करना है बड़े स्क्रीन पे, बड़े अगर आपके पास लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, मॉनिटर है, टीवी है, तो आप उस पर एक बड़े chart पे कैसे लेवल्स को ड्रॉ कर सकते हो जिससे आप अपनी ट्रेडिंग जर्नी को और ब्यूटीफुल बना सकते हो। मोबाइल ऐप पे अगर आपको DEMAT Account पे लेवल्स ड्रॉ करना है, उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना के रखा है। लेकिन अगर आपको tradingview के बारे में नहीं पता तो tradingview को कैसे यूज़ करना है, कैसे इसके टूल्स को यूज़ करना है, सब कुछ आज के वीडियो में मैं ट्यूटोरियल में बताने वाला हूँ। तो ये ट्यूटोरियल पूरा आपको tradingview को पूरा समझा देगा, पूरा tradingview को समझा देगा कि कैसे यूज़ करना है, कैसे अप्लाई करना है, कैसे ड्रॉ करना है, सब कुछ आज के वीडियो में मैं ट्यूटोरियल में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करना, बहुत ही मेहनत, बहुत ही बहुत ही मेहनत से आप सबके लिए ट्यूटोरियल बना रहा हूँ tradingview का, और बहुत ही बेहतरीन वीडियो होने वाला है। आप ज़रूर कमेंट करिएगा वीडियो देखने के बाद कि आपको वीडियो कैसा लगा और आपने बहुत कुछ इससे क्या-क्या नया सीखा आज की इस वीडियो से। तो चलिए tradingview के बारे में सीख लेते हैं और पूरा डिटेल में देख लेते हैं कि tradingview को कैसे यूज़ करना है। तो गाइस, सबसे पहले तो आपको गूगल पे जाना है, गूगल पे सर्च कर देना है tradingview. tradingview एक free of free of cost platform है जहाँ पे आप किसी भी टाइप के stocks, options, futures, crypto currency, forex trading, Indian stock market के जितने भी स्टॉक्स हैं वो सारे यहाँ पे देख सकते हो, एनालिसिस कर सकते हो और इस पे अपना लेवल्स ड्रॉ कर सकते हो और इस पे आप ट्रेड भी कर सकते हो, क्योंकि ये बहुत ही बेहतरीन टूल है। tradingview पे सबसे पहले तो आपको अपना अकाउंट बना लेना है। ऑलरेडी अगर आपका अकाउंट होगा तो यहाँ पे आप साइन इन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऑलरेडी मेरा अकाउंट है तो यहाँ पे मैं साइन इन कर लेता हूँ। आपका अकाउंट नहीं होगा तो सबसे पहले आपको यहाँ पे साइन इन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे कुछ आपके सामने इस टाइप का खुलेगा। तो ऑलरेडी यहाँ पे मैंने कुछ यहाँ पे स्टॉक्स एनरोल करके रखे हैं बहुत सारे। तो लेफ्ट हैंड साइड पे आपको ऊपर एक कॉर्नर पे ऑप्शन मिलेगा सर्च का, सिंपली आपको इस पे सर्च कर देना है। जो भी आपको एक स्टॉक्स सर्च करना है, जैसे कि मैं रिलायंस का स्टॉक सर्च करना चाहता हूँ तो यहाँ पे आप रिलायंस का स्टॉक सर्च कर लें। यहाँ पे NSC, BSE सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो लॉन्च chart पे मैं क्लिक करता हूँ।
तो हमारे सामने tradingview का पूरा डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको स्टॉक के सारे डिटेल्स दिखेंगे। ठीक है, अभी स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि tradingview में क्या क्या आपको यहाँ पे दिखने वाला है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमारा chart ओपन हो जाए। ठीक है, आप यहाँ पे देखोगे तो हमारा ये रिलायंस का chart है। सबसे ऊपर आप देखोगे, टॉप ऊपर पे आप देखोगे तो ये हमारा रिलायंस का स्टॉक है, रिलायंस इंडस्ट्री का एनएससी में, जिसका प्राइस आप देखोगे तो रिलायंस का 2314 पे आज ये क्लोज हुआ है। ठीक है, आप यहाँ पे देखोगे तो ये ऊपर आपको यहाँ पे दिखता है कि ये स्टॉक का ओपनिंग क्या था, हाई कितना प्राइस था, लो कितना था और क्लोज कहाँ पे हुआ। ठीक है, और वॉल्यूम कितना था, ये पूरा आपको ये tradingview बताता है। ये टॉप पे आपको दिखेगा। यहाँ पे इंडिकेटर्स का ऑप्शन है, यहाँ पे आप इंडिकेटर्स लगा सकते हो। आने वाले वीडियोस में हम इंडिकेटर को देखेंगे। यहाँ पे आपका टाइम फ्रेम है, अलग अलग टाइम फ्रेम आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हो स्टॉक में। टाइम फ्रेम के बारे में भी बताऊंगा कि टाइम फ्रेम पे कैसे आपको एनालिसिस करना है। ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड पे आप देखोगे तो ये पूरा हमारा टूल बॉक्स है, अलग अलग इसमें टूल्स होते हैं जिसका हम अभी हम स्टेप बाय स्टेप यूज़ करके देखेंगे कि कैसे लेवल्स को ड्रॉ करना है। राइट हैंड साइड पे आप देखोगे तो यहाँ पे हमारी वॉच लिस्ट है, आप यहाँ पे मल्टीपल स्टॉक्स को ऐड कर सकते हो ताकि आप ट्रैक कर पाओ कि कौन सा शेयर कितना ऊपर जा रहा है, कितना नीचे जा रहा है, लाइव मार्केट में आप देख सको। तो लाइव मार्केट में ट्रेड करने के लिए tradingview बहुत ही अच्छा platform है, जहां पे आप सब कुछ ईजिली एनालिसिस भी कर सकते हो, लेवल्स भी ड्रॉ कर सकते हो और इसको देख के आप ट्रेड भी कर सकते हो। ठीक है, तो वॉच लिस्ट में आप यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके कोई भी स्टॉक्स को आप ऐप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। ठीक है, सिंपली आपको स्टॉक का नाम सर्च करना और यहाँ पे प्लस पे क्लिक कर देना है। प्लस पे आप क्लिक करोगे तो लेफ्ट हैंड साइड पे आपके स्टॉक यहाँ पे ऐड होते जाएंगे। ऑलरेडी मैंने बहुत सारे स्टॉक यहाँ पे ऐड करके रखा है। ठीक है, अब मुझे कोई सी स्टॉक पे सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ करना है तो कैसे करेंगे। ऑलरेडी ये हमारा एक स्टॉक है रिलायंस का, मैंने सर्च किया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे टाइम फ्रेम दिया हुआ है, हम अब हम इसको स्विंग ट्रेड के लिए ले रहे हैं तो मैं इसको डे टाइम फ्रेम पे एनालिसिस करूंगा कि डे टाइम फ्रेम हमारा क्या लेवल्स बन रहा है। ठीक है, अगर आपको इस ऑलरेडी मैंने यहाँ पे कुछ लेवल्स ड्रॉ करके रखे, इसको डिलीट करना है तो मैं इसको सिंपली डिलीट पे क्लिक करूंगा, रिमूव ऑल ड्राइंग्स। ठीक है, अब ये बड़े टाइम फ्रेम पे मुझे दिख रहा है कि मार्केट, आप यहाँ पे देखोगे तो मार्केट इस लेवल पे जा रहा है, नीचे आ रहा है इस लेवल पे, फिर ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है। तो ये हमारे लिए एक सपोर्ट लेवल हो गए और ये हमारे लिए एक रेजिस्टेंस लेवल हो गई। ठीक है, ये हमारे लिए एक रेजिस्टेंस लेवल हो गई। ठीक है, जहाँ से मार्केट बार बार अप डाउन अप डाउन कर रहा है, मतलब स्टॉक का प्राइस नीचे अप अप डाउन कर रहा है। ठीक है, तो हम देख लेते हैं कि हमारा सपोर्ट क्या है। तो सपोर्ट ड्रॉ करने के लिए लेफ्ट हैंड साइड पर आपको यहाँ पे लाइंस का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप trend line, ray, info line, horizontal line, ये बहुत कुछ आप यहाँ पे सामने चैनल्स वगैरह ड्रॉ करना चाहते हो, ये सब कुछ यहाँ पे दिया गया है। तो जैसे कि अगर मुझे यहाँ पे सपोर्ट ड्रॉ करना है तो मैं हॉरिजॉन्टल लाइन का यूज़ करूँगा और जो हमारा प्राइस है लो वाला मैं यहाँ पे मार्क करूँगा।
ठीक है, ये लाइन हमने ड्रॉ कर ली। इस पर आप क्लिक करोगे तो इसका एक पैनल ओपन होगा यहाँ पे, जिससे आप इसका कलर चेंज करना है कलर चेंज कर सकते हो, डॉटेड लाइन चाहिए आपको, डैश लाइन चाहिए, सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको दिए जाते हैं। कलर चेंज का है, फिर सेटिंग में आप सेटिंग में इसको आप टेक्स्ट टेक्स्ट लगाना चाहते हो इस लाइन को, तो आप सब कुछ यहाँ पे लिख सकते हो। मैं यहाँ पे लिखता हूँ सपोर्ट, ठीक है। इसका कलर चेंज करना है, कलर भी हम चेंज कर देते हैं। इसका साइज़ बढ़ाना है टेक्स्ट का तो साइज़ भी बढ़ा देते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे तो लाइन के साथ ये जुड़ गया हमारा सपोर्ट, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे ऊपर आपके सामने रिप्लाई का ऑप्शन है, अंडू रीडू का ऑप्शन है, जैसे हम कंट्रोल जेड कंट्रोल वी करते हैं वैसा आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया है। अब यहाँ पे हम रेजिस्टेंस भी ड्रॉ कर लेते हैं। हमारे पास ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, ठीक है, ये वाला, और एक ऊपर का एक रेजिस्टेंस लेवल है ये वाला, ठीक है। दो हमारे लिए रेजिस्टेंस लेवल है। यहाँ पे अगर आपको लिखना है तो सिर्फ आप सेटिंग में जाओ, सेटिंग में जाके टेक्स्ट में लिख सकते हो, ठीक है। अगर मुझे मैन्युअली लिखना है तो यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन है टेक्स्ट का, आप यहाँ पे टेक्स्ट को लाके छोड़ दीजिए और यहाँ पे लिखिए रेजिस्टेंस लेवल। मैं लिखता हूँ जो भी प्राइस होगा रेजिस्टेंस लेवल वो मैं लेवल लिखता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिखा सपोर्ट का भी मैं प्राइस लिख लेता हूँ, कितना है हमारा सपोर्ट प्राइस, ठीक है, वन नाइन नाइन सिक्स, ठीक है। तो अब मैंने ये एनालिसिस कर लिया हमारे डे टाइम फ्रेम पे। अभी मुझे यहाँ पे वन आवर टाइम फ्रेम पे देखना चाहता हूँ, मैंने डे टाइम फ्रेम पे देखा अभी, ठीक है। थोड़ा डे टाइम फ्रेम पे आप देखो तो मार्केट का ट्रेंड अभी क्या चल रहा है, मार्केट का ट्रेंड आप देखोगे, मार्केट का ट्रेंड क्या चल रहा है, हमारे रेजिस्टेंस, ये हमारे लिए एक रेजिस्टेंस लेवल था, मार्केट अब रेजिस्टेंस से डाउन आ रहा है, ठीक है। रिलायंस का जो शेयर है अभी डाउन आ रहा है, ठीक है, डाउन आ रहा है तो कितना डाउन आ सकता है उसके लिए हमने एक बड़े लेवल पे सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लिए। अभी अभी हम थोड़ा छोटे लेवल्स पे जाते हैं, छोटे लेवल्स पे चले जाते हैं हम। छोटे लेवल्स पे अभी हम देखते हैं वन आवर का टाइम फ्रेम है। अभी वन आवर का टाइम फ्रेम में हम सपोर्ट देखेंगे कहाँ कहाँ पे। जैसे कि अभी आज का आप दिन देखोगे तो आज का दिन का हमारे लिए सपोर्ट है लो लेवल, ठीक है। अब इसके नीचे अगर मार्केट और जाता है तो इसके नीचे कौन से सपोर्ट है, आपको नियर बाय सपोर्ट देखना पड़ेगा पिछले chart में जाके कि इसके नीचे प्राइस कब आया था, ठीक है। थोड़ा अगर हम पीछे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा, ठीक है, लगभग आप यहाँ पे आप देख सकते हो। यहाँ पे आप देखोगे तो आप यहाँ पे कैलेंडर है आपके सामने, ये यहाँ पे डेट दिया जाता है, मंथ, ठीक है। अभी हम वन आवर का chart देख रहे हैं, मतलब वन आवर में अभी हम हर एक वन आवर की एक एक कैंडल आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है, ठीक है। उसके बेसिस पे हम अभी हम सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कैलेंडर से आप पिछले चार्ट्स देख सकते हो, जितने भी कौन से भी जो भी दिन का आपको chart देखना है तो आप उस दिन का chart यहाँ से कैलेंडर से एक्सेस कर सकते हो, ठीक है।
तो थोड़ा जूम मैं यहाँ पे कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देखोगे तो नीचे हमारी जो एल, मैं इसको येलो कर देता हूँ, येलो लाइन हमारा हमारे लिए आज का लो था। तो इसके नीचे अगर प्राइस कल के दिन आता है तो कितना नीचे आ सकता है, तो वो लेवल अभी हम हॉरिजॉन्टल रे से ड्रॉ करेंगे, यहाँ तक आ सकता है। ये हमारे लिए सपोर्ट जोन है, ठीक है, ये हमारे लिए सपोर्ट जोन है नियर बाय, ठीक है। ये प्राइस जितने में मैं ड्रॉ कर रहा हूँ ये हमारे लो है। लो मतलब मार्केट यहाँ से ऊपर गया, मार्केट यहाँ से नीचे आया इस लेवल पे, फिर मार्केट यहाँ से ऊपर गया, फिर मार्केट इस लेवल पे आया, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर मार्केट इस लेवल पे नीचे आया। तो ये higher low higher low pattern market बना रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सपोर्ट बन रहे हैं, मतलब यहाँ पे बायर्स बैठे हुए हैं, मतलब यहाँ यहाँ से बाइंग हुई है, यहाँ से बाइंग हुई है, यहाँ से भी बाइंग हुई है, इसलिए हम ये सपोर्ट लेवल ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने सपोर्ट लेवल अभी ड्रॉ कर लिए। <clears throat> अभी हम अगर हम नियर बाय रेजिस्टेंस लेवल देखें तो आज का जो प्राइस क्लोज हुआ two three two three one four पे क्लोज हुआ, मतलब ये फर्स्ट कैंडल थी आज की, इतना मार्केट नीचे गया, यहाँ से मार्केट ऊपर गया। अब कल के दिन अगर मार्केट इसके भी ऊपर जाता है प्राइस, तो हम अब अप साइड के लिए रेजिस्टेंस देखेंगे, नियर बाय रेजिस्टेंस क्या है, ठीक है। तो नियर बाय रेजिस्टेंस हमारे लिए ये वाला है, ये वाली लेवल है, ये वाली लेवल है, ठीक है। जितने भी नियर बाय रेजिस्टेंस है आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है, मतलब मार्केट कहाँ कहाँ से नीचे आया है वो आपको देखना है, जो जो लेवल से नीचे आया है वो वो लेवल आपको मार्क करना है, ठीक है। ये भी हमारे लिए एक लेवल रहेगी, ठीक है। अगर कल रिलायंस का शेयर इसके ऊपर ओपन होगा तो मैं यहाँ पे बाय करूँगा, और बाय करूँगा तो ये मेरे लिए टारगेट रहेगा। इसके भी ऊपर मार्केट जाता है तो मैं यहाँ पे बाय करूँगा टू थ्री थर्टी फोर रुपीज़ पे, और यहाँ पे टू थ्री सिक्स एट तक टारगेट रखूँगा। तो ये सपोर्ट रेजिस्टेंस पे आप इसलिए इजीली ट्रेड कर पाओगे। तो वन आवर पे अभी देख लिया, अभी मैं फिफ्टीन मिनट पे देखूंगा कि कोई पैटर्न बन रहा है, कोई स्ट्रक्चर बन रहा है, ठीक है। तो सपोर्ट रेजिस्टेंस आपने ड्रॉ तो कर लिया है, आप देखोगे तो यहाँ पे गैप फिल हुआ है, ठीक है। तो ये आप देखोगे तो मार्केट का जो पैटर्न है अभी वो lower lower high lower high market बना रहा है, लोअर हाई फिर लोअर हाई फिर मार्केट लोअर हाई बनाते बनाते रिलायंस का शेयर अभी नीचे जा रहा है, ठीक है। तो एनालिसिस अगर आप करोगे प्रॉपरली तो आपको इजीली पता चलेगा कि कैसे आपको ये ट्रेड करना है, ठीक है। तो इस पर अगर आपको लेवल्स ड्रॉ करना है, जैसे कि रेक्टेंगल ड्रॉ करना है, रेक्टेंगल आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो। सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना और यहाँ पे आप ऐसा टाइप का रेक्टेंगल ड्रॉ कर सकते हो। जिस टाइप का भी अगर आपको रेक्टेंगल ड्रॉ करना है आप इस टाइप से रेक्टेंगल भी ड्रॉ यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो अभी हमने यहाँ पे एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लिया है। ट्रेंड लाइन अगर आपको बनाए तो ट्रेंड लाइन भी आप बना सकते हो। ट्रेंड लाइन के लिए मैं थोड़ा बड़ा टाइम फ्रेम देख लेता हूँ कि बड़े टाइम फ्रेम पे कुछ पैटर्न बन रहा है या कुछ ट्रेंड लाइन जैसा बन रहा है, ठीक है। तो इस पर तो नहीं बन रहा है, हम बैंक निफ्टी पे चले जाते हैं।
बैंक निफ्टी पे भी आप देखोगे तो यहाँ पे ट्रेंड लाइन, यहाँ पे ऑलरेडी मैंने सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ करके रखे हैं। ये कल का जो एनालिसिस एक दिया था, यहाँ से मार्केट डाउन आना चाहिए, तो डेफिनेटली मार्केट ने वही एक सपोर्ट रेजिस्टेंस हमारे लिए दिया, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कुछ लेवल्स ड्रॉ करके रखे थे, यहाँ पे रेजिस्टेंस मतलब market lower high lower high pattern बनाते बनाते नीचे जा रहा था। मार्केट यहाँ से नीचे आज के दिन नीचे गया, मार्केट इस लेवल पे एक बार टच करेगा, टच करके फिर एक बार नीचे आ सकता है, ठीक है। तो ये एनालिसिस अगर आपको पता है प्रॉपरली तो आप देखोगे तो ऑलरेडी यहाँ पे मैंने सपोर्ट बनाया था आज के दिन, मतलब कल का एनालिसिस किया था कि मार्केट इसके नीचे जाएगा तो यहाँ तक जाएगा, ठीक है। तो आप देखोगे तो सेम मार्केट ने फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे आप, आप देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सपोर्ट रेजिस्टेंस का लेवल। तो डेफिनेटली सपोर्ट रेजिस्टेंस आप इजीली tradingview पे ड्रॉ कर सकते हो। यहाँ से सारे टाइम फ्रेम्स आप चूज़ कर सकते हो, जैसे कि बड़े टाइम फ्रेम पे आप वन डे पे, वन वीक पे, वन मंथ पे chart देख सकते हो, वन आवर पे, टू आवर पे, इंट्राडे पे अगर आपको ट्रेड करना है तो फाइव मिनट, फिफ्टीन मिनट, तो ये सब कुछ अलग अलग chart चार्ट्स पे अलग अलग टाइम फ्रेम पे आपको अप्लाई करके देखना है जब कभी भी आप एनालिसिस करते हो। इससे आपको पता चलेगा कि जो बड़े टाइम फ्रेम पे आपको पता चलेगा कि मार्केट का ट्रेंड क्या है, मार्केट का डायरेक्शन क्या है। वन आवर पे आप इस पर एनालिसिस कर सकते हो, सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ कर सकते हो, फिफ्टीन मिनट पे आप ट्रेड ले सकते हो अकॉर्डिंग टू द एनालिसिस, ठीक है। और इसमें बहुत सारे टूल्स हैं, टूल्स की मदद से आप भी, जैसे यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग फिबोनाची है, फिब चैनल है, ज्ञान है, ऐसे बहुत सारे टूल्स हैं, आपको पैटर्न्स मिल जाएंगे, टूल्स मिल जाएंगे, शेप्स मिल जाएंगे, एरो ड्रॉ करना है आप एरो ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। तो सारे इमोजी वगैरह आप सब कुछ यहाँ पे इजीली ड्रॉ कर सकते हो। इमोजी चाहिए आप इमोजी ले सकते हो, टेक्स्ट चाहिए टेक्स्ट है, कमेंट्स है, प्राइस लेबल है, ठीक है। यहाँ पे अगर आपको ड्रॉ करना है तो यहाँ पे आपके सामने एक ड्रॉ का भी हाईलाइटर भी मिलता है, अगर आपको हाईलाइट करना है ये पोर्शन, ठीक है। और इसमें बहुत सारे नए नए फीचर्स है। यहाँ पे आप नीचे देखोगे तो नीचे आपके सामने स्टॉक स्किनर है, fine editor, strategy, trading panel, ये बहुत सारे ऑप्शंस है। इसको अगर आपको फुल स्क्रीन करना है तो फुल स्क्रीन आप यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। नीचे आप देखोगे तो पेपर ट्रेडिंग अगर आपको करना है, ट्रेडिंग स्टेशन है, काफ़ी सारे ऐप्स को इस, इसको आप कनेक्ट कर सकते हो। पेटीएम मनी है, धन है, जिसकी मदद से आप डायरेक्टली यहाँ से ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। तो ट्रेड करने के लिए भी यहाँ से tradingview पे आप इजीली कर सकते हो। तो ये हमारा free of cost, ठीक है, free of cost हमारा ये tradingview का एक्सेस है, जिससे हम सब कुछ देख सकते हैं, एनालिसिस कर सकते हैं। तो tradingview बहुत ही बेहतरीन platform है, मैं भी इसको काफ़ी दिन से यूज़ करता हूँ। काफ़ी बड़े बड़े ट्रेडर्स इसको tradingview को यूज़ कर सकते हैं, जिसमें आप फॉरेक्स के स्टॉक्स, क्रिप्टो करेंसी के बिटकॉइंस, फॉरेक्स के जो भी यूएस स्टॉक्स है उसको भी आप देख सकते हो। आपको सिर्फ टी दबाना है। जैसे कि अभी मुझे अमेज़न का स्टॉक देखना है तो अमेज़न आप सर्च करोगे तो अमेज़न आपके सामने आ जाएगा कि इसका कितना प्राइस चालू, आप वो ट्रैक कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप सिर्फ आपको सर्च करना है और देखना है कि अमेज़न का डॉलर में क्या रेट चालू है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो अभी ये मार्केट चालू है तो आपको दिख रहा होगा ये मूवमेंट हो रहा है, ठीक है। ये लाइव मार्केट में आप देख सकते हो। यहाँ पे जो chart है फाइव मिनट के chart पे अभी एक कैंडल, ये फाइव मिनट की कैंडल बन रही है, ठीक है। यहाँ पे आपको बनते हुए दिखेगी। फाइव मिनट का टाइम फ्रेम अभी हमने अमेज़न के स्टॉक पे लगाया, अमेज़न डॉट कॉम पे। तो अभी आप देखोगे तो one twenty six point zero seven rupees का ये स्टॉक अभी चल रहा है, ठीक है। तो इस पर एनालिसिस करके आप अपने हिसाब से ट्रेड कर सकते हो कि क्या इस पे पैटर्न बन रहा है, क्या इस पे सपोर्ट बन रहा है। मैं इसको बड़े टाइम फ्रेम पे देखूंगा तो बड़े टाइम फ्रेम पे क्या पैटर्न बन रहा है, क्या स्ट्रक्चर बन रहा है, उसको देख के आप ट्रेंड एनालिसिस कर सकते हो कि मार्केट का ट्रेंड क्या है। मार्केट का ट्रेंड अभी आप देखोगे तो डाउनवर्ड ट्रेंड है, आपको ये डायरेक्शन दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ से मार्केट आप देखोगे तो डाउन जा रहा है, डाउन जा रहा है, ठीक है। मतलब अमेज़न का स्टॉक अभी डाउन जाते हुए आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। लेकिन ये हमारे लिए एनालिसिस करना आपके लिए ज़रूरी है कि मार्केट का ट्रेंड क्या है, मार्केट का सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या है। तो आप यहाँ से इजीली ड्रॉ कर सकते हो सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या है, जो भी लोअर लेवल होंगे, हायर लेवल्स होंगे, वो आपको यहाँ पे मार्क करके रखना है सपोर्ट रेजिस्टेंस के लिए, ताकि आप उस पर बाय सेल कर सको। तो tradingview पे बहुत सारी चीज़ें हैं, स्टेप बाय स्टेप आने वाले वीडियोस में हम देखेंगे। लेकिन ये ट्यूटोरियल आपको आई होप कि समझ चुका होगा कि कौन से टूल्स कैसे यूज़ करना है, कैसे chart को देखना है, कैसे यहाँ पे स्टॉक्स को ऐड करना है। सिंपली आपको प्लस क्लिक करके ऐड करना है, या आप डायरेक्टली टी दबा के यहाँ पे कोई भी स्टॉक को सर्च कर सकते हो। जैसे IDFC bank मुझे सर्च करना है तो यहाँ पे मैं इसको क्लिक करूँगा तो मेरा IDFC bank का स्टॉक ओपन हो जाएगा। तो इजीली आप इस तरीके से किसी भी स्टॉक्स को किसी भी ऑप्शन में, किसी भी क्रिप्टो करेंसी में या यूएक्स फॉरेक्स ट्रेड में आप यहाँ पे अपनी एनालिसिस कर सकते हो। और जो भी आप एनालिसिस करोगे वो ऑटो सेव यहाँ पे होते रहेगा, जो भी लेवल्स आपने ड्रॉ की वो सब कुछ ऑटो सेव यहाँ पे होते रहेगा, जिसकी मदद से आप ट्रेड कर पाओगे, ठीक है। तो ये हम इजीली ड्रॉ कर सकते हैं लेवल्स tradingview के हेल्प से, और इससे हम ट्रेड भी ले सकते हैं। यहाँ पे इंडिकेटर्स में हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे इंडिकेटर्स कैसे लगाते हैं, इंडिकेटर्स की सेटिंग वगैरह बहुत कुछ होता है। तो स्टेप बाय स्टेप हम देखेंगे तो बहुत अच्छी तरीके से आपको समझेगा भी और आप चीज़ों को सीखेंगे भी। तो आई होप गाइस कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। आने वाली वीडियोस में आपको बहुत सारे नए नए कंटेंट मिलने वाले हैं। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए tradingview का। थैंक यू ऑल, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।